हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ Hindi YouTube channel पे। मेरा नाम है अभिनव कुमार बोरे और मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं value addition series का एक और इंटरेक्टिव पार्ट। और आज के इस पार्ट में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो बेसिकली आज के इस पार्ट में हम डिस्कस करने वाले हैं भारत में घटती हुई ganga dolphin की जनसंख्या के बारे में, इसका कारण क्या है, इसके प्रभाव क्या होंगे, और साथ ही यह भी देखेंगे कि सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म अर्थात लैंगिक विषमताएं ये क्या होती हैं और क्यों आज के समय में ये न्यूज में है। वैसे देखा जाए तो लैंगिक विषमताएं या सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म आज से एक वर्ष पहले न्यूज में था, अभी बेसिकली ये न्यूज में है कि जो जीनोम बैंक का निर्माण करने जा रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, खासकर रिलेटेड विद the dolphin, इसके रिगार्डिंग ये वर्ड फिर से न्यूज में आएगा। और साथ में हम ये भी देखेंगे कि चूंकि ganga dolphin न्यूज में है तो रिवर डॉल्फिन अर्थात नदियों में पाई जाने वाली विश्व की अदर डॉल्फिन्स, इसके बारे में हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे बच्चों कि what is sexual dimorphism, या फिर मैं कहूं क्या होती है लैंगिक विषमताएं। क्लियर है? तो देखिए सबसे सिंपल लेमैन लैंग्वेज में देखें, एकदम सीधी भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं तो समझिएगा कि ये जो डायमॉर्फिज्म है इसे एज it is, इस वर्ड को हिंदी मीडियम को भी एज it is याद करना होगा। याद रखें कि जो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन है, I think आप सभी इससे बहुत अच्छे बेहतर तरीके से अवेयर होंगे कि सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन सामान्यतः पेपर जो है, और सामान्यतः का इन जनरल या फिर मैं कहूं स्पेसिफिकली, तो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन अपना पेपर इंग्लिश में डिजाइन करता है और उसे हिंदी में अनुवाद करा जाता है। तो कई बार ऐसा होता है कि अनुवाद में जो शब्दावली, जो टर्मिनोलॉजीज यूज होती हैं वो काफी ज्यादा टफ टू अंडरस्टैंड हो जाती हैं और इससे हिंदी माध्यम के स्टूडेंट को एक अलग ही प्रकार के कंपटीशन का सामना करना पड़ता है। तो इससे बचने का एक उपाय है, कुछ वर्ड्स को, जैसे मैं कहूं कुछ साइंटिफिक टेक्निकल वर्ड्स को, अब अगर आप कंप्यूटर को हिंदी में समझने का प्रयास करेंगे, कंप्यूटर को हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे इस वर्ड को, तो फिर आपके लिए चीजें बहुत ज्यादा टफ हो जाएंगी। तो इसीलिए कुछ वर्ड्स को, मैं नहीं कह रहा हूं कि आपको बहुत सारे वर्ड्स देखने होंगे, बट कुछ टेक्निकल वर्ड्स को आपको इंग्लिश में अपना लेना चाहिए। जैसे इनमें से एक है ये डायमॉर्फिज्म। क्लियर है? तो लैंगिक विषमता, इसे द्विरूपता भी कहा जाता है, ये हिंदी में समझ लें, बट यूज करने में या याद करने में डायमॉर्फिज्म वर्ड को ज्यादा फोकस करेंगे। तो याद रखें कि डायमॉर्फिज्म क्या होता है। तो सिंपल सी बात है, मैं इसे दूसरे एक माध्यम से समझाने का अगर प्रयास करूं तो याद रखिएगा कि जीवों में एक सामान्य गुणधर्म देखने को मिलता है, जहां आप पाएंगे कि जो मेल है और फीमेल है, जो नर तथा मादा है, इसके बीच में बॉडी कैरेक्टरिस्टिक्स अर्थात शारीरिक अंतर स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। जैसा कि आप देख पाएंगे, इधर है मेल कैंगारू यानी कि नर कंगारू, और याद रखिएगा ये जो मेल है इसका बॉडी साइज फीमेल के कंपैरिजन में काफी ज्यादा होता है। इस पिक्चर में तो दोनों एक साइज के दिख रहे हैं, परंतु याद रखिएगा मेल का साइज जो है वो काफी ज्यादा बड़ा होता है एज कंपेयर टू फीमेल। यहां आपको फीमेल दिखेगी और ये मेल है।
अब यहां पर याद रखिए कि मेल और फीमेल के बॉडी साइज में डिफरेंस, इसका मुख्य कारण होता है इवोल्यूशन यानी कि उद्विकास। तो याद रखिए उद्विकास के क्रम में प्रकृति ने सामान्य चयन के द्वारा या प्राकृतिक चयन के द्वारा या मैं कहूं नेचुरल सिलेक्शन के द्वारा, यह एक सिद्धांत है जिसे प्रतिपादित करा था चार्ल्स डार्विन ने। तो याद रखिए कि चार्ल्स डार्विन के सिद्धांत को कहें या हम इन जनरल भी कहें तो नेचुरल सिलेक्शन के द्वारा मेल और फीमेल के बॉडी साइज में सिग्निफिकेंट डिफरेंस होता है, पर्याप्त अंतर देखने को मिलता है। इसे कहा जाता है सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म। यह स्पष्ट रूप से जीवों में दिखाई देता है। और अगर मैं आपसे कहूं कि थोड़ा ज्यादा इसके अंदर हम चलें तो याद रखिएगा जो स्टूडेंट सिविल सेवा परीक्षा क्लियर करना चाहता है उसके लिए एनवायरमेंट और इकोलॉजी ये इंडिस्पेंसेबल पार्ट होता है, सुपर इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और याद रखिएगा कि इस कंडीशन में जहां पर एनवायरमेंट और इकोलॉजी सुपर इंपॉर्टेंट है वहां आप पाएंगे कि बहुत साइंटिफिकली सिविल सेवा परीक्षा ने प्रश्न करे हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि सिविल सेवा परीक्षा ने लास्ट पांच ईयर्स में या पांच सालों में जो प्रश्न एनवायरमेंट से रिलेटेड करे हैं उसमें आप पाएंगे कि बहुत ज्यादा एक जंक्शन होता है, बच्चों का एक भ्रम है। अगर मैं आपसे कहूं सामान्यतः जब आप इसे यूट्यूब पर सर्च करते हैं तो आप पाएंगे कि एवरीवन सेज, हर कोई ये बात जरूर रिपीट करेगा कि आपके लिए अगर प्रीलिम्स क्लियर करना बहुत जरूरी है तो उसका एक मूल मंत्र यह है कि आपका ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट स्ट्रांग होना चाहिए। और बच्चा उठाकर रटना स्टार्ट कर लेता है एनवायरनमेंट को, और जहां से एनवायरनमेंट स्टार्ट होता है वहां बहुत जनरल टॉपिक्स होते हैं, जैसे फूड चेन, फूड वेब, खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल, या फिर पारिस्थितिकी क्या होती है, इस प्रकार के बहुत जनरल टॉपिक्स से पढ़ाई स्टार्ट होती है। अब याद रखें कि सिविल सेवा परीक्षा दशकों पहले इससे आगे आ चुका है, इससे बहुत ज्यादा एडवांस प्रश्न आते हैं सिविल सेवा परीक्षा में। याद रखिएगा मैंने अपने value addition series के इनिशियल वीडियोस में बार बार इसे रिपीट भी करा है कि जो आप पढ़ते हैं और जो एग्जाम में आता है इसमें पर्याप्त अंतर है, और ये अंतर खासकर दिखाई देता है एनवायरमेंट में। आप पाएंगे कि प्रश्न बहुत एडवांस लेवल पे है और स्टडीज बहुत बेसिक लेवल पे है। अगर मैं इसका एक लाइन में आंसर दूं तो याद रखिएगा बच्चों कि एनवायरमेंट जो आप, जो पर्यावरण आप देखते हैं उसमें सामान्यतः प्रदूषण के बारे में, सामान्यतः पारिस्थितिकी के बारे में देखते हैं, बट वास्तविकता में UPSC सिविल सर्विसेज का जो एनवायरनमेंट है, जो पर्यावरण है, ये वास्तविकता में तीन सब्जेक्ट्स का जंक्शन है। यहां पर अराउंड 40% ज्योग्राफी होती है, अराउंड 30% बायोलॉजी होती है, और अराउंड 30% वो एनवायरनमेंट होता है, वो पर्यावरण होता है जिस पर्यावरण को आप वास्तविकता में जानते हैं। क्लियर? यानी कि जो बायोलॉजी है, जो ज्योग्राफी है और जो पर्यावरण है, इसका मिक्सचर है UPSC का एनवायरनमेंट, ना कि वो एनवायरनमेंट जो आप पढ़ रहे हैं। क्लियर? तो इसी का एक सब पार्ट है जहां हम भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर या मैं कहूं बायोलॉजी के आधार पर, इन दो बेसिस पे चीजों का अध्ययन करते हैं, खासकर बायोडायवर्सिटी अर्थात जैव विविधता का अध्ययन करते हैं। अगर मैं आपसे किसी दिन, अभी तो इस सीरीज में पॉसिबल नहीं है, पर किसी दिन मैं जरूर आपके समक्ष प्रस्तुत होऊंगा सिविल सेवा के प्रीवियस प्रश्नों को लेकर, जहां मैं आपको ये बताने का प्रयास करूंगा कि आपको प्रश्न दिखता, एक वर्ड यूज होता है डिस्कशन में सामान्यतः जिसे कहा जाता है फैक्ट की फिलॉसफी। ठीक है, आप समझिए इस चीज को कि आपको दिख बस रहा है कि उसने लेगून से रिलेटेड कोई प्रश्न पूछा है, या फिर आपको दिख बस रहा है कि अफ्रीका में मिलने वाले हाथियों से रिलेटेड एक प्रश्न आया है, और आपने उसे ये समझकर कि ये करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन है, जस्ट आप ये स्टेटमेंट देकर चीज से आगे बढ़ चुके हैं। पर याद रखिए कि ये प्रश्न उसने कन्वेंशनल पार्ट से पूछा है, यानी कि करंट बेस्ड क्वेश्चन नहीं था, ये करंट के किसी टॉपिक के कारण बेसिक से आया हुआ प्रश्न है। तो ये जो डिफरेंस है ना, इसे कवर करने का प्रयास है value addition series. याद रखें कि मैं इसे कंटिन्यू करने का प्रयास करूंगा अप टू your prelims. इसमें हमारा ये प्रयास है कि हम नियर अबाउट 100-150 ऐसे वीडियोस बनाएं जो एनवायरमेंट, जियोपॉलिटिक्स या मैं कहूं मैपिंग या फिर अदर किसी भी पार्ट से जो डायरेक्टली आपके प्री या मेंस में प्रश्न देते हैं, उन टॉपिक्स को कवर करने का प्रयास है। अब वापस आते हैं हमारे टॉपिक पे। याद रखिए कि सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म या मैं कहूं लैंगिक विषमताएं ये जीवों में बहुत कॉमन है। और ये भी याद रखें कि जो डॉल्फिन है इसके केस में जो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है ये इसीलिए पढ़ना आवश्यक है क्योंकि ganga dolphin में ये रिवर्स है, यानी कि सामान्यतः जीवों में देखने को मिलता है कि सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म के कारण मेल का बॉडी साइज ज्यादा होता है, फीमेल का बॉडी साइज कम होता है। ganga dolphin के केस में ये उल्टा है, जहां आप पाएंगे कि ganga dolphin फीमेल का साइज ज्यादा बड़ा होता है एज कंपेयर टू मेल। और इसी के साथ आपको ये इंफॉर्मेशन अपने नोट्स में नोट डाउन करनी है कि सामान्यतः सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म के कारण मेल और फीमेल में, मेल एंड फीमेल में जो बॉडी का डिफरेंस है मेल में ज्यादा होता है और फीमेल में थोड़ा कम होता है। ये इंफॉर्मेशन। अब सेकंड इंफॉर्मेशन याद रखनी है कि रिवर्स सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म में जो नर है और जो मादा है, इसमें याद रखिएगा कि नर का साइज कम होता है और मादा का साइज जो है या फीमेल का साइज जो है वो ज्यादा होता है। तो इस इंफॉर्मेशन को पहले नोट डाउन करें। दूसरी चीज नोट डाउन करें अपने माइंड में, याद रखिएगा कि जो डॉल्फिन्स हैं इसके केस में, खासकर ganga dolphin के केस में यह क्लियरली दिखाई देता है कि यहां पर रिवर्स डायमॉर्फिज्म है। सेकंड इंफॉर्मेशन याद रखिएगा कि रिवर्स डायमॉर्फिज्म का, या मैं कहूं उलट लैंगिक विषमता का सबसे बेहतर उदाहरण आपको देखने को मिलता है सागरीय जीवों में, और खासकर देखने को मिलता है ऑक्टोपस में, जहां ऑक्टोपस नर जो होता है उसका साइज मादा के कंपैरिजन में 7-8 गुना कम होता है, यानी कि मादा जो है 7-8 गुना ज्यादा बड़ी होती है, नर जो है वो काफी छोटे साइज के होते हैं। और यह भी याद रखिएगा कि यहां पर आपको एक टर्म और देखने को मिलेगी, स्वजाति भक्षी। तो कुछ ऑक्टोपस जो है वो स्वजाति भक्षी भी होते हैं, कैनिबलिस्टिक भी होते हैं, जहां मादा जो है वो प्रजनन के पश्चात नर को शिकार कर लेती है।
क्लियर है? तो ये एक इंफॉर्मेशन है, इसे याद रखिए, यानी कि रिवर्स डायमॉर्फिज्म या मैं कहूं उलट कर दें अगर हम लैंगिक विषमताओं को, तो इसका एक फॉर्म हमें ganga dolphin में देखने को मिलेगा। इसका सबसे एक्सट्रीम फॉर्म जो है हमें सागर में देखने को मिलता है और खासकर ऑक्टोपस में देखने को मिलता है। पॉइंट क्लियर है? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। याद रखिएगा कि अगर मैं आपसे कहूं कि ganga dolphin से रिलेटेड आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन याद रखनी चाहिए, तो सबसे पहले तो हम ganga dolphin के एरिया के बारे में और साथ में इसके क्षेत्र के बारे में देखते हैं। परंतु पहले हम विश्व में जितनी भी फ्रेश वाटर डॉल्फिन है, यानी कि ताजे पानी की डॉल्फिन्स हैं, इसके बारे में देखें। और याद रखिएगा जो डॉल्फिन्स होती हैं ये वास्तविकता में एक प्रकार के मैमल होते हैं। अब ये मैमल क्या चीज है, तो याद रखें कि अगर मैं आपसे कहूं, जस्ट अ सेकेंड, याद रखें कि जो डॉल्फिन्स होती हैं ये मैमल की कैटेगरी में आती है। अब ये मैमल क्या होते हैं, तो याद रखिएगा वो जीव जो अंडे नहीं देते, यानी कि सीधे सीधे अपने समान संतति यानी कि ऑफस्प्रिंग को जन्म देते हैं, उन्हें मैमल कहा जाता है। क्लियर है? तो एक सामान्य सी डेफिनेशन है, ज्यादा हमें डिटेल में अभी जाने की आवश्यकता नहीं है। कुल मिला के सागर में रहने वाले मैमल का एक बड़ा टाइप है डॉल्फिन, और डॉल्फिन भी जो है वो वेल की अगर हम जेनेसिस देखें तो ये वेल के ही जो है वो एक निकली हुई ब्रांच है, और वेल्स भी वास्तविकता में मैमल्स ही होती हैं। चलिए अब नेक्स्ट देखें, ध्यान से याद रखिएगा कि जो डॉल्फिन्स हैं ये फ्रेश वाटर कहां कहां मिलती हैं। तो अब मैं डायग्राम प्लॉट करने वाला हूं, बहुत ध्यान से देखिएगा। जस्ट अ सेकेंड, हम इसे थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं जिससे आगे हमें प्रॉब्लम ना हो। और याद रखें अगर आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बेहतर तरीके से मैपिंग आनी चाहिए। इस प्रकार से आप देखेंगे ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं इसे कहा जाता है बच्चों साउथ अमेरिका। इसी प्रकार से आप जाएंगे तो इसे कहा जाता है नॉर्थ अमेरिका। ये जो है ये कैनेडियन शील्ड वाला पार्ट है, ये है अलास्का वाला पार्ट जिसे यूएसए ने जो है वो रशिया से खरीदा था। ये वाला पार्ट जो है इसे कहते हैं गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, ये मैक्सिको की गल्फ है। ऊपर आप पाएंगे कि ये हडसन की खाड़ी है। इसी प्रकार से आप जाएंगे यहां पर जो है मध्य अमेरिकन नेशंस है, और याद रखिए सेंट्रल अमेरिकन नेशंस का ऑर्डर भी कभी-कभार पूछा जाता है। ये ऑर्डर है एनसीपी, और याद रखिए जीएसएनसीपी बेसिकली ऑर्डर है ग्वाटेमाला, सेल्वाडोर, निकारागुआ, कोस्टारिका और पनामा। इस प्रकार से जो है सेंट्रल अमेरिकन नेशन, अगर मैं यहां मार्क करना चाहूं तो याद रखें ये सेंट्रल अमेरिकन नेशंस का ऑर्डर है और ये ऑर्डर भी कभी-कभार पूछा जाता है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, इसे हम थोड़ा हटा दें। चलिए यह है बच्चों बेसिकली अफ्रीका वाला पार्ट, यहां आप पाएंगे इस प्रकार से हमने ड्रॉ करा। ये है हॉर्न ऑफ अफ्रीका, यहीं से जो है वो अफ्रीका टूटकर, अफ्रीका का सेपरेशन हो रहा है और एक भाग टूटकर अलग हो रहा है। इस प्रकार से आप पाएंगे ये है हमारा ग्रेट इंडिया, ये है साउथ ईस्ट एशिया, ये है कोरियन पेनिनसुला, ये वाला पार्ट। यहां से आप पाएंगे कामचटका प्रायद्वीप, ये हमारा मित्र रशिया वाला पार्ट, ये है स्मगलर्स का कॉन्टिनेंट यूरोप, और याद रखिए कि ये है स्कैंडिनेवियन नेशंस। क्लियर है? अब इसके अलावा आप पाएंगे यहां पर आपको देखने को मिलेगा ऑस्ट्रेलिया इस प्रकार से।
ओके, चलिए, तो अगर मैं आपसे कहूं कि किन किन क्षेत्रों में आपको डॉल्फिन देखने को मिलती है, तो आप पाएंगे ये जो क्षेत्र है बेसिकली विश्व में छह प्रकार की फ्रेश वाटर डॉल्फिन या मैं कहूं ताजे पानी की डॉल्फिन्स देखने को मिलती हैं। इसमें से एक पार्ट यहां पर उपस्थित है। कौन सी डॉल्फिन मिलती है हम अभी देखेंगे, याद रखिए एक यहां देखने को मिलेगा और एक जो है डॉल्फिन का क्षेत्र आपको इस प्रकार से यहां पर देखने को मिलता है। अब अगर मैं आपसे कहूं कि हम इसे थोड़ा सा जूम आउट करते हैं और हम वापस आते हैं अपने एरिया में, तो याद रखिए इस प्रकार से आप पाएंगे। याद रखें कि इस क्षेत्र में आपको देखने को मिलती है दो डॉल्फिन्स। याद रखें फर्स्ट जो डॉल्फिन है इसे कहा जाता है Amazon नदी की डॉल्फिन, यानी कि याद रखें सबसे पहले आपको यहां पर देखने को मिलेगी Amazon dolphin. और याद रखिए ये जो ये जो डॉल्फिन है इसके लिए कुछ इंफॉर्मेशन आपको नितांत रूप से जानना आवश्यक है। सबसे पहली चीज, ये जो Amazon dolphin है या Amazon dolphin है, इसके लिए याद रखिएगा इसे पिंक डॉल्फिन, पिंक डॉल्फिन भी कहा जाता है। सेकंड इंफॉर्मेशन याद रखिएगा कि ये बेसिकली Amazon नदी तथा इसकी सहायक नदियों के आसपास के क्षेत्र में पाई जाती है। इसके लिए याद रखें कि Amazon प्लस एक स्पेसिफिक इसकी सहायक नदी है जिसे कहा जाता है ओरिनोको। इस नदी के आसपास इस डॉल्फिन का अधिवास देखने को मिलता है। अब यहां पर जानने योग्य बात है, याद रखिएगा कि Amazon dolphin की जनसंख्या भी लगातार कम हो रही है और इसकी लगातार कम हो रही जनसंख्या का मुख्य कारण है Amazon नदी बेसिन के आसपास डेवलपमेंट इनिशिएटिव अर्थात विकास संबंधी क्रियाएं, और इसमें सबसे मुख्य है और ये सारी डॉल्फिन्स में कॉमन है, याद रखिएगा डैम्स का कंस्ट्रक्शन अर्थात बांधों का निर्माण। अब ये बांधों का निर्माण होने से जो इनका प्राकृतिक आवास है या अधिवास है, आप पाएंगे कि लगातार खराब हो रहा है। क्लियर है? तो Amazon dolphin के लिए एक स्टेटमेंट ये याद रखिएगा। इसी प्रकार से याद रखें कि आपको जितनी भी डॉल्फिन्स मैं बता रहा हूं, आपको उन सभी डॉल्फिन्स का IUCN स्टेटस मुझे मेंशन करना है। यहां सिक्स डॉल्फिन्स मैं प्लॉट करूंगा और मैं वेट करूंगा कि आप सभी कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि इन सभी डॉल्फिन्स का IUCN क्या है। IUCN तो International Union for Conservation of Nature, ये एक जो है यूएन डेजिग्नेटेड ऑर्गेनाइजेशन है और ये ऑर्गेनाइजेशन बेसिकली बताती है कि विश्व में कौन-कौन से जीव एंडेंजर्ड हैं, यानी कि किन-किन जीवों को किस प्रकार से संकटग्रस्त घोषित करा जाएगा। क्लियर है? यानी कि वो कितने संकटग्रस्त हैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन IUCN ऑर्गेनाइजेशन देता है। चलिए अब यहां ध्यान से देखें, Amazon dolphin के लिए एक स्टेटमेंट ये है। इसके अलावा इस क्षेत्र में आपको एक और डॉल्फिन देखने को मिलेगी। याद रखें कि इस डॉल्फिन के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि ये जो डॉल्फिन है इससे रिलेटेड डेटा, यानी कि इससे रिलेटेड अब जानकारी बहुत समय से मिलना बंद हो चुकी है। क्लियर है? इस डॉल्फिन को कहा जाता है टेक्सिक्सी। क्लियर? और यह भी याद रखिएगा कि जो डॉल्फिन है ये डॉल्फिन विशेषकर ओरिनोको रिवर इसके आसपास, ओरिनोको नदी इसके आसपास देखने को मिलती थी। और ये याद रखें कि लास्ट के बीते के कुछ दशकों में इस डॉल्फिन से रिलेटेड साक्ष्य मिलना धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। क्लियर। अभी इसका IUCN स्टेटस मैं आपको बता दूं, क्योंकि हो सकता है कि आपको नेट में ढूंढने पर इसका स्टेटस ना मिले। याद रखिए ये अभी जो है वो एंडेंजर्ड, अब ये एंडेंजर्ड यानी कि सुभेद्य की श्रेणी में आती है। क्लियर। आपको सिंबल याद रखना है, EN इसके लिए यूज होता है। और याद रखिए कि इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन है कि इसके बारे में डेटा बहुत समय से नहीं मिला है, तो हो सकता है आने वाले समय में इसका स्टेटस चेंज हो। ओके, इसके अलावा याद रखिएगा कि इस डॉल्फिन को कई बार ग्रे डॉल्फिन, या मैं कहूं कभी कभार इसके लिए जो है नॉन पिंक डॉल्फिन भी बोलते हैं। Amazon की जो डॉल्फिन मेन है उसे पिंक बोलते हैं, और वो डॉल्फिन जो पिंक नहीं है उसे सामान्यतः ग्रे कहा जाता है। आप एक पिक्चर में देखेंगे तो शायद उतना स्लेटी या उतना ग्रे कलर दिखाई ना दे। ओके, तो याद रखिएगा ग्रे डॉल्फिन भी बोलते हैं। ओके, तो ये दो इंफॉर्मेशन है इस क्षेत्र की डॉल्फिन के लिए। इसके अलावा अब अगर हम आए तो इस क्षेत्र में आपको चार डॉल्फिन्स देखने को मिलती हैं। अब ये चारों डॉल्फिन सुपर इंपॉर्टेंट है, याद रखिए मैं इधर मेंशन कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। First one is Ganga dolphin, second one याद रखिएगा indus dolphin, थर्ड याद रखिएगा और इंपॉर्टेंटली याद रखिएगा कि यहां हम कंसीडर करते हैं इरावदी डॉल्फिन को, पर याद रखिए इरावदी वास्तविकता में नदी में नहीं उसके डेल्टा में मिलती है, परंतु IUCN कभी-कभार इसे जो है वो फ्रेश वाटर में यानी ताजे पानी की डॉल्फिन में काउंट कर लेता है। परंतु ये याद रखिएगा कि ये फ्रेश वाटर नहीं है, पूरी तरह से ताजे पानी की नहीं है, परंतु चूंकि ये नदी के डेल्टा में रहती है इसलिए नदी की डॉल्फिन जरूर मानी जाती है। क्लियर है? तो यहां पर नाम आएगा इरावदी डॉल्फिन का, इरावदी डॉल्फिन का। इसके अलावा यहां एक और डॉल्फिन मिलती है, याद रखें कि ये जो डॉल्फिन है इसके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि ये डॉल्फिन आज के समय अपने सबसे खराब दौर से गुजर रही है। कारण क्या है तो अभी थोड़ा सा रुक के मैं इसके बारे में आपको डिटेल में समझाऊंगा। इसे यंगत सिक्यांग, यंगत सिक्यांग डॉल्फिन से नाम से जाना जाता है। तो अब हम एक एक करके इन डॉल्फिन्स के बारे में इंफॉर्मेशन लेना स्टार्ट करते हैं। मैं नीचे से इसलिए स्टार्ट करूंगा क्योंकि मुझे ज्यादा फोकस जो है वो ganga dolphin के बारे में करना है। तो चलिए याद रखें कि यंगत सिक्यांग डॉल्फिन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि ये जो डॉल्फिन है, याद रखिएगा कि ये डॉल्फिन विशेषकर।
चीनी क्षेत्र में, चीन के भाग में देखने को मिलती थी। यह भी याद रखिएगा कि ये जो डॉल्फिन है, ये डॉल्फिन जिस नदी में उपस्थित थी, ये नदी वास्तविकता में विश्व की तीसरी सबसे बड़ी तथा यूरेशिया यानी कि एशिया प्लस यूरोप की सबसे बड़ी नदी थी। और यह याद रखिएगा कि यह एकमात्र ऐसी नदी है जो एक देश में सबसे लंबा प्रवाह दिखाती है, यानी कि एक ही देश के अंदर प्रवाहित होने वाली विश्व की सबसे लंबी नदी भी कौन सी है? सिक्यांग नदी, या इसे कई बार जो है यंगत सिक्यांग नदी भी कहा जाता है। मैं इसे मेंशन कर दूं, ध्यान से देखिएगा। अब इसके लिए एक और इंफॉर्मेशन है, याद रखिएगा कि ये जो डॉल्फिन आपने देखी यानी कि यंगत सिक्यांग डॉल्फिन, ये यंगत सिक्यांग डॉल्फिन नहीं है वास्तविकता में, इसका प्रॉपर और पूरा नाम है यंगत सिक्यांग फिनलेस डॉल्फिन। अब यहां पर एक इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, याद रखिएगा कि अगर आपसे वर्ड यूज करा जाए ओनली सिक्यांग या यंगत सिक्यांग, यंगत सिक्यांग डॉल्फिन, अब यहां पर याद रखिएगा कि यंगत सिक्यांग डॉल्फिन अगर वो आपके स्टेटमेंट में कह दे कि ये डॉल्फिन जो है वो समाप्त हो चुकी है, तो याद रखिएगा कि ये स्टेटमेंट भी राइट होगा, ये 2006 में समाप्त हो चुकी है। परंतु आज के समय कभी कभार न्यूज़पेपर में सीधा सीधा ये वर्ड यूज करा जाता है Yangtze Kiang dolphin X Y Z reason से जो है इसकी जनसंख्या कम हो रही है। तो जिस डॉल्फिन की वो बात कर रहा है उस समय, उसका नाम है यंगत सिक्यांग फिनलेस डॉल्फिन। ठीक है, तो अगर स्टेटमेंट ये कहा जाए कि सिक्यांग डॉल्फिन समाप्त हो चुकी है या यंगत सिक्यांग डॉल्फिन समाप्त हो चुकी है, तो ये स्टेटमेंट भी राइट है, क्योंकि एक डॉल्फिन थी जिसका प्रॉपर नाम था यंगत सिक्यांग डॉल्फिन, जो 2006 में जिसे समाप्त घोषित कर दिया गया है। परंतु कभी कभार सामान्य लहजे में भी यह कहा जाता है यंगत सिक्यांग फिनलेस डॉल्फिन को सिर्फ और सिर्फ यंगत सिक्यांग डॉल्फिन। तो याद रखिएगा यंगत सिक्यांग फिनलेस डॉल्फिन आज भी उपस्थित है, ये यंगत सिक्यांग नदी पे है और यंगत सिक्यांग नदी के लिए मैंने आपको ये इंफॉर्मेशन दी कि ये जो है इस प्रकार से प्रवाहित होती है। क्लियर है। अब हम देखने वाले हैं इरावदी डॉल्फिन के बारे में। याद रखिएगा इरावदी डॉल्फिन के लिए मैंने पूरा डेडिकेटेड वीडियो शायद नहीं बनाया है, परंतु जहां मैंने मणिपुर की मैपिंग कराई है, याद रखिएगा मणिपुर की मैपिंग वाले पार्ट में मैंने इरावदी डॉल्फिन के लिए बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी थी। याद रखिएगा इरावदी डॉल्फिन जो है वो, अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। याद रखिएगा जो इरावदी डॉल्फिन है ये इरावदी नदी में, इरावदी नदी में प्रवाहित होती है। दूसरी इंफॉर्मेशन इसके लिए याद रखिएगा कि ये डॉल्फिन जो है ये पलायन करके या माइग्रेट करके भारत भी आती है और भारत में ये चिलिका लेक, चिलिका झील या मैं कहूं लेक में इसका प्रवास होता है। याद रखिएगा कि इस क्षेत्र में आपको यानी कि चिलिका झील में आपको छह अन्य डॉल्फिन्स भी देखने को मिलती हैं। और ये याद रखिएगा कि ये जो छह अन्य डॉल्फिन हैं इसमें एक स्वयं इरावदी है, इरावदी डॉल्फिन है। इसके अलावा फिनलेस है, और ये याद रखिएगा ये ये वाली फिनलेस नहीं है, इसका नाम सिर्फ फिनलेस डॉल्फिन है, यानी कि Irrawaddy dolphin, finless dolphin, humpback dolphin, humpback spinner, striped, ये जो है यहाँ की प्रमुख डॉल्फिन है। Irrawaddy, spinner, humpback, bottleneck, spinner, striped, ये छह डॉल्फिन्स हैं। ये छह डॉल्फिन्स आपको देखने को मिलती हैं चिलिका झील में। इसके अलावा ये इंफॉर्मेशन भी याद रखिएगा कि जो चिलिका झील है ये भारत में उड़ीसा राज्य में, उड़ीसा राज्य में स्थित है। और यह भी याद रखिएगा कि यह केंद्रापारा डिस्ट्रिक्ट में आती है। और यह भी याद रखिएगा कि केंद्रापारा डिस्ट्रिक्ट विश्व का एकमात्र ऐसा स्थान है जहां आपको तीनों बड़े घड़ियाल या मैं कहूं तीनों बड़े रेप्टाइल देखने को मिलते हैं, जिसमें सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल अर्थात खारे पानी का मगरमच्छ देखने को मिलता है, जिसे कभी-कभार महामगरमच्छ के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा आपको यहाँ मगर भी देखने को मिलता है और याद रखिएगा मगर और महामगरमच्छ में डिफरेंस होता है, मगर देखने को मिलेगा। इसके अलावा थर्ड इंफॉर्मेशन ये भी याद रखिएगा कि यहाँ घड़ियाल देखने को मिलते हैं जो ताजे पानी के होते हैं। अब ताजे पानी के क्षेत्र में चिल्का झील में कैसे वो उपस्थित हैं, तो याद रखिएगा चिल्का झील में एक नदी है जो अपना जल विसर्जित करती है जिसे दाया नदी कहा जाता है। और दाया नदी के लिए याद रखिएगा ये नदी ऐतिहासिक रूप से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये नदी वही स्थान है जहां कलिंग का युद्ध हुआ था और इसी नदी के लाल हो जाने के कारण अशोका का हृदय परिवर्तन हुआ था और उन्होंने जो है अहिंसा का मार्ग अपनाया था। तो याद रखिए ये वही दाया नदी है जहां पर जो है वो अशोक ने वॉर लड़ी थी और ये वही नदी है जिसमें अभी जो है रिहैबिलिटेशन अर्थात पुनर्वास कार्यक्रम चलाया जा रहा है घड़ियालों के लिए। और याद रखें केंद्रापारा डिस्ट्रिक्ट में आती है और केंद्रापारा जो जिला है इसमें चिल्का झील उपस्थित है। अब ये सारी इंफॉर्मेशन मैं यहां पर मेंशन नहीं कर रहा हूं, आपको इसे जो है वो अपने नोट्स में मेंशन करना है। अब यहां ध्यान से समझिएगा मैं आपसे क्या कहना चाहता हूं। याद रखिए कि अगर आप चाहते हैं तो इसके डायरेक्टली नोट्स बना लें और अगर आप नोट्स नहीं बना सकते तो इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लें। कहां से डाउनलोड कर पाएंगे तो याद रखिएगा अभिनव बोहरे ज्योग्राफी के नाम से मैं यहां मेंशन कर देता हूं, मेरा टेलीग्राम चैनल है। मैं क्लास ओवर होने के बाद इसे जो है वो टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, आप वहां से इसे डायरेक्टली डाउनलोड कर पाएंगे। क्लियर है सभी को? तो ये जो है ये रिलेटेड विथ चिल्का और रिलेटेड विद द डॉल्फिन, ये वाला पार्ट। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अनदर डॉल्फिन्स के बारे में, यानी कि अन्य डॉल्फिन्स के बारे में। इसमें जो है मुख्यतः हमारे पास दो शेष बची हुई हैं, जिसमें से एक है ganga dolphin और एक है सिंधु नदी की डॉल्फिन। तो चलिए आ जाएं, इसे हम इंडिया के मैप पर देखने का प्रयास करेंगे। याद रखें कि आपको बेहतर तरीके से इंडिया की मैपिंग आनी चाहिए और ये मैपिंग सिर्फ इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपको कुछ इंफॉर्मेशंस समझ में आ जाएगी, ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि याद रखें सिविल सेवा परीक्षा में आपका मुख्य जो परीक्षा है वो उसमें आपको आंसर राइटिंग करनी होगी और आंसर राइटिंग के लिए एक सुपर एसेंशियल यानी कि इंडिस्पेंसेबल पार्ट होता है मैपिंग का। जिस स्टूडेंट की मैपिंग बेटर होगी उस स्टूडेंट के आंसर्स ऐसे भी जो है वो काफ़ी डायनामिक लगते हैं। अगर सिविल सेवा परीक्षा मात्र और मात्र नॉलेज का एग्जाम होता बच्चों तो ये काफ़ी ज़्यादा ईजी होता टू क्लियर। ये काफ़ी कुछ जो मेंस का डायमेंशन है इसमें रिप्रेजेंटेशन मायने रखता है। No doubt knowledge is super important, but no doubt कि इसका रिप्रेजेंटेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। याद रखें मैं इसे थोड़ा सा जूम आउट करूंगा। चलिए तो अब हम इसमें बेसिकली ड्रॉ करते हैं गंगा नदी को और इसकी सहायक नदियों को। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं ड्रॉ करना स्टार्ट करता हूं। बच्चों बेसिकली आप पाएंगे ये जो नदी है, ये नदी आप पाएंगे, इसे कहा जाता है गंगा। क्लियर? तो दिस इज गंगा नदी। अब याद रखें गंगा नदी का एक पार्ट बांग्लादेश में जाता है, एक पार्ट इस प्रकार से हुगली के रूप में कलकत्ता की ओर प्रवाहित होता है। क्लियर? अब याद रखें इसकी सहायक नदियों में एक आती है रामगंगा, इसी प्रकार से एक आती है गोमती, एक है घाघर। क्लियर? इसी प्रकार से एक नदी है गोमती, एक है बच्चों गंडक। याद रखिए तीसरी है कोशी, और ये याद रखिएगा कि कोशी नेपाल साइड से आती है और ये है महानंदा। इसी प्रकार से आप पाएंगे ये नदी जो है ये इसे कहा जाता है यमुना, और ये वाले भाग में आपको देखने को मिलेगा चंबल, इसी प्रकार से सिंध, केन, बेतवा और ये आती है सोन। अब यहां याद रखिए जहां मैंने तीन नदियों को, चार नदियों को एक साथ ड्रॉ करा है, इसे कहा जाता है बच्चों पटना, और यहां याद रखिएगा इसे कहा जाता है प्रयागराज, जहां पे गंगा और यमुना आपस में मिलती है। तो याद रखिए ये जो है वो नदियों का क्रम है, जहां आप पाएंगे कि सबसे पहली नदी है गंगा, इस प्रकार से याद रखिएगा ये वाला जो भाग है इसे कहा जाता है गंगा वाला भाग। और याद रखिए कि मैं जरा नेमिंग कर दूं इसकी, याद रखें इसे कहा जाता है गंगा तथा सहायक नदियों का तंत्र। यहां पर कौन कौन सी नदियां आती हैं, तो रामगंगा, गोमती, घाघर, गंडक, कोसी, महानंदा। इस प्रकार से ये नदियों का क्रम है। और ये याद रखिएगा कि पुराने समय पर, यानी कि अलोंग विथ यमुना ऑल्सो, याद रखिए एक नदी और है यमुना, इन सभी में एक समय पर जो है वो ganga dolphin देखने को मिलती थी। ओके, यहां सभी क्षेत्र में ganga dolphin का अधिवास था।
परंतु अब याद रखिएगा कि ganga dolphin मात्र आज के समय आपको गंगा के एक सीमित क्षेत्र में ही देखने को मिलती है। अगर सही सही देखें तो गंगा वास्तविकता में, ganga dolphin वास्तविकता में आपको देखने को मिलेगी, ganga dolphin आपको वास्तविकता में देखने को मिलेगी। याद रखें सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, ये स्टार्ट होता है बेसिकली वाराणसी से, और यह भी याद रखिएगा वाराणसी से भी ज्यादा अप्रोप्रिएट डेटा आप लिख पाएंगे प्रयागराज से, प्रयागराज से कलकत्ता के मध्य। अब ये याद रखिए कि ये जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र बेसिकली कॉमन है इंडिया के नेशनल वाटरवे फर्स्ट के। अब यहां पर जानने योग्य इंफॉर्मेशन है, याद रखिएगा कि जो ganga dolphin है इसका प्राकृतिक आवास आज जिस क्षेत्र में है, आज जिस स्ट्रेच में है, उसी स्ट्रेच में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल वाटरवे स्टार्ट करा है। अब ये याद रखें कि हर एक नेशन का एक सबसे एम्बिशियस प्रोजेक्ट होता है, एक सबसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट होता है, जिस प्रोजेक्ट को वो नेशन फॉलो करके अपने आप को विकसित देश की श्रेणी में लाने का प्रयास करता है। याद रखें जैसा एक प्रोजेक्ट है चाइना का जिसे कहा जाता है one belt one road initiative, जहां चाइना जो है वो चाइना से बनाते हुए सड़क यूरोप तक ले जाना चाहता है, साथ में रोडवेज, रेलवेज, पाइपलाइन, एयरपोर्ट और वाटर पोर्ट्स, इन सभी का कंस्ट्रक्शन कर रहा है। इसे कहा जाता है चाइना का सबसे एम्बिशियस प्रोजेक्ट। अब याद रखें इसी प्रकार से आपको यूएसए का भी प्रोजेक्ट दिखेगा, जहां पे यूएसए चाहता है कि वो विश्व की महाशक्ति बने रहे, और विश्व की महाशक्ति बने रहने के लिए एसेंशियल है कि यूएसए एशिया में भी डोमिनेट करे, और एशिया में डोमिनेट करने के लिए क्या आवश्यक है, तो एशियन पावर्स को हमेशा डिवाइड रखना। एक पर्सन थे मैकेंडर, जिन्होंने लिखा था कि इफ इंडिया एंड चाइना, मैं इसे इंग्लिश में इसलिए कोट कर रहा हूं जिससे जो है मेरे कन्वर्ट करने में, ट्रांसलेट करने में कोई मिस्टेक ना हो। याद रखें if India and China came together they can destroy the hegemony of USA, यानी कि अगर इंडिया और चाइना एक साथ आ जाएं तो विश्व में जो यूएसए का प्रभुत्व है इसे समाप्त कर देंगे। कारण क्या है? कारण यह है कि विश्व की लगभग लगभग 35 से 40% जनसंख्या इन्हीं दो देशों में रहती है। और एशिया के साथ सबसे बड़ी समस्या क्या है? सबसे बड़ी समस्या है यहाँ तीन सुपर पावर है और तीनों सुपर पावर का आपस में दो का नहीं बनता एक साथ। क्लियर? अगर इंडिया और चाइना का नहीं बनता तो इंडिया और रशिया का बनता है, इंडिया और रशिया का बनता है तो इंडिया और चाइना में भी आपस में जो है वो रिश्ते खराब होने के बाद भी कुछ टॉपिक्स में कॉमनैलिटीज हैं। अब देखें नेक्स्ट समझिएगा कि इंडिया का चाइना से नहीं बनता पर रशिया से बनता है, रशिया का चाइना से बनता है, रशिया का इंडिया से बनता है, लेकिन रशिया और चाइना के बीच में भी कुछ बॉर्डर डिस्प्यूट है। अब यहां पर जो है वो ट्रायंगल बन जाता है। अब इस ट्रायंगल का हमेशा बना रहना यूएसए के पावरफुल होने के लिए जरूरी है। इसलिए यूएसए जब कभी बात आएगी ऐसे किसी वर्ग की जिससे इंडिया चाइना को काउंटर करेगा, इंडिया का सपोर्ट करेगा। अब इस चीज को समझिए कि ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र है इसकी ये जियोपॉलिटिक्स है। अब देखिएगा, मैं समझाना ये चाह रहा हूं कि यूएसए एक प्रोजेक्ट चलाता है जिसे बोलते हैं एशियन पावर रीबैलेंसिंग इनिशिएटिव। याद रखिएगा, इसके तहत यूएसए का कोई लेना देना नहीं होता एशिया के अंदर चल रही किसी भी घटना के साथ, परंतु यूएसए उसमें इंटरफेयर जरूर करेगा। क्यों करेगा? जिससे एशिया के अंदर जो लोकल पावर्स हैं वो कभी भी यूनाइट होके, एक होकर यूएसए को काउंटर ना कर लें। और ये लास्ट 50 सालों से चल रहा प्रोजेक्ट है। याद रखिएगा, आपको कोई यूट्यूब में ये नहीं समझाएगा, सब फैक्चुअल डेटा पे बात करेंगे कि यूएसए क्यों आया अफगानिस्तान। बट इसका एक ब्रूटल रियलिटी ये है, सच्चाई ये है कि एशिया के अंदर हो रही हर एक घटना के ऊपर यूएसए इंटरफेयर करेगा ही। कारण क्या है? कारण यह है कि एशिया उभरता हुआ महाद्वीप है और इस उभरते हुए महाद्वीप के अंदर जो पावर्स हैं वो आज नहीं तो कल यूएस की हेगेमनी को अर्थात वर्चस्व को समाप्त करेंगी। और ये वर्चस्व को समाप्त कब नहीं कर पाएंगी? जब ये ताकतें आपस में ना मिल जाएं। और आपस में ना मिले इसके लिए जरूरी है कि इन पावर्स के बीच में जो है वो बैलेंस को समाप्त करा जाए। जहां पर चाइना रशिया को काउंटर करेगा वहां यूएसए चाइना का सपोर्ट कर देगा। जहां पे इंडिया चाइना को काउंटर करेगा वहां यूएसए जो है वो इंडिया का सपोर्ट कर देगा। अब यहां समझिएगा, एक यूएस के फॉरेन मिनिस्टर रहे हैं, फाइन, मैं उनका नाम यूज नहीं करना चाहता, उन्होंने एक लाइन कही थी कि there is no permanent friend और enemy of USA, the only thing which is permanent in US foreign politics is interest of USA. यानी कि यूएसए की जो विदेश नीति है उसमें कोई भी चीज स्थायी नहीं है, एक ही चीज स्थायी है, वो है यूएसए का मतलब। क्लियर? एक ही यूएसए, एक ही जो प्रेसिडेंट है वो इंडिया को अप्रिशिएट करेगा, इंडिया की तारीफ करेगा ऐसे किसी कार्य के लिए जिससे चाइना काउंटर हो रहा है। और वही यूएसए एक ही हफ्ते बाद ये लाइन बोलेगा कि कश्मीर के अंदर भारत जो है वो मानव अधिकारों का हनन कर रहा है, India is doing human right violation in the Jammu and Kashmir. And parallelly, समानांतर रूप से India is great because India is countering China in the South China Sea और इन इंडियन ओशन। अब इस चीज को समझिए कि हिंद महासागर में जब हम काउंटर करेंगे तो चाइना के अगेंस्ट हमें यूएसए का सपोर्ट मिलेगा, जम्मू एंड कश्मीर में इनिशिएटिव लेंगे तो पाकिस्तान के सपोर्ट में यूएसए का इंटरवेंशन आएंगे। आज जो चेंजेस हैं, जो पावर पोल्स में चेंजेस हैं, ये आ चुके हैं, पर ये आज भी समझने के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है।
तो मैं किस परिप्रेक्ष्य में आपको समझा रहा हूं, तो याद रखिएगा कि यूएसए का ये प्रोजेक्ट है, चाहे वो तालिबान को स्पॉन्सर करे या इंडिया को क्वाड में सपोर्ट करे या चाइना को काउंटर करने के लिए किसी भी ताइवान को या किसी अन्य नेशन को फंडिंग दे, ये यूएसए का प्रोजेक्ट है। इसे बोलते हैं Asian power rebalancing initiative. Asia के अंदर उभरती हुई ताकतों को समानांतर होने से रोकना। क्लियर? चाइना का प्रोजेक्ट है one belt one road initiative. इसी प्रकार से आपको कोई समझाएगा नहीं, ये अंडरस्टैंडिंग की बात है। याद रखिएगा भारत का भी सबसे एक महंगा प्रोजेक्ट कौन सा है, तो भारत का सबसे महंगा प्रोजेक्ट है नदी जोड़ो परियोजना। याद रखिएगा कि अंबेडकर से लेकर नरेंद्र मोदी तक भारत के हर एक प्रेसिडेंट ने, हर एक पीएम ने कभी ना कभी इस बात का जिक्र जरूर करा है कि भारत को नदी जोड़ने की आवश्यकता है। अब याद रखिए इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है हम बनाएं नेशनल वाटरवे। तो अब समझिएगा कि नेशनल वाटरवे जब आप बनाओगे, यानी कि नदियों को इस प्रकार से जोड़ोगे या इस प्रकार से उनका प्रबंधन करोगे कि उनमें शिप चलाया जा सके, उनसे ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन बेहतर करा जा सके, तो इस प्रकार के जीवों की जनसंख्या लगातार कम होगी। क्लियर है? फाइन। तो चलिए आगे चलते हैं। ये क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा ganga dolphin वाला पार्ट, और यहीं आपको प्रयागराज से कलकत्ता के मध्य जो है वो नेशनल वाटरवे और ganga dolphin का अधिवास दोनों उपस्थित मिलेंगे। तो अब याद रखें, इसी प्रकार से अगर मैं आपसे कहूं, हम अगर इसमें ड्रॉ करें अब सिंधु नदी तंत्र के बारे में, तो याद रखिएगा, याद रखिएगा मैं यहां सिंधु नदी तंत्र अगर बनाऊं तो आपको देखने को मिलेगा यहां से गुजरती है सिंधु नदी। क्लियर? यह है सिंधु। इसी प्रकार से आपको यहां देखने को मिलेगी झेलम। I think आपके लिए रीडेबल होगा, और अगर ना हो तो जस्ट अ सेकंड, मैं इसे थोड़ा सा जो है वो जूम इन और कर लेता हूं। चलिए, तो याद रखें इस प्रकार से आप पाएंगे कि जो नदी है इसे कहा जाता है बच्चों झेलम। याद रखें झेलम जो है वो शेषनाग झील के समीप से उद्गम लेती है। इसी प्रकार से सिंधु, झेलम, ये है बच्चों चिनाब, ये जो है वो जल लेगी ऊपर वाली नदी का। इसी प्रकार से रावी, ये पाकिस्तान जाएगी, लाहौर और अमृतसर दोनों रावी नदी के किनारे हैं। और ये है बच्चों ब्यास, और याद रखिए एकमात्र नदी जो सिंधु नदी तंत्र का भाग है लेकिन पाकिस्तान नहीं जाती, वो ब्यास है। और यहां से आती है सतलुज, जिसे मैं यहां से ड्रॉ करना स्टार्ट करूंगा, और सतलुज जो है वो सारी अन्य नदियों का जल एकत्रित करके ये समा जाती है सिंधु के अंदर। तो ये है बेसिकली नदियों का क्रम, जहां आप पाएंगे कि सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, यहां आपको वास्तविकता में कभी देखने को मिलती थी इस पूरे क्षेत्र में।
सिंधु डॉल्फिन। अब याद रखिए जो सिंधु डॉल्फिन है ये आज के समय उपस्थित नहीं है। इसका मुख्य कारण क्या है, इस क्षेत्र में अब आपको क्यों देखने को नहीं मिलती सिंधु डॉल्फिन, तो इसका मुख्य कारण है, अब यहां ध्यान से सुनिए। अब याद रखिएगा सिंधु डॉल्फिन क्यों देखने को नहीं मिलती, तो इसका एक मुख्य कारण तो यह है कि सिंधु नदी के आसपास बहुत ज्यादा बांध निर्माण, ये गतिविधियां देखने को मिलती हैं। इसके अलावा यह भी याद रखिएगा कि सिंधु नदी की जो सहायक नदियां हैं इसमें लगातार काफी वर्षों से जल स्तर जो है वो कम होता जा रहा है, तो एक कारण तो यह भी है। परंतु मुख्य रूप से यह बात इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि आज के समय ये किन दो तीन नदियों में देखने को मिलती है। तो याद रखिए मुख्यतः ये 90% केसेस में सिंधु नदी में ही देखने को मिलती है तथा कभी कभार ये आपको चिनाब में भी देखने को मिलती है। तो याद रखिए कि ये इंफॉर्मेशन आपके लिए एसेंशियल हो जाएगी सिंधु नदी डॉल्फिन के लिए, और कभी कभार जो है इसे इंडस रिवर डॉल्फिन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन हुई उन सभी डॉल्फिन्स के बारे में जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। अगर आप चाहें तो आप इसकी जो है वो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाएं अभिनव बोहरे ज्योग्राफी के नाम से, इससे आप ये पीडीएफ को इजीली डाउनलोड कर पाएंगे। तो बेसिकली आज के हमने इस वीडियो में क्या-क्या देखा, तो मैं एक बार इसे ब्रीफ में जो है कंसोलिडेट कर दूं, कंक्लूड कर दूं। तो आपने देखा बेसिकली कि कितने प्रकार की डॉल्फिन्स होती हैं। तो ताज़े पानी की जो डॉल्फिन्स हैं ये आपके सामने है, छह ताज़े पानी की डॉल्फिन्स होती हैं। अगर मैं आपको दिखाना चाहूं तो यहाँ ध्यान से देखें, ये है छह ताज़े पानी की डॉल्फिन्स, जिसमें आपको Amazon नदी की डॉल्फिन दिखेगी, एक आपको जो है Amazon नदी में की ही एक सहायक नदी है ओरिनिको, वहां एक डॉल्फिन दिखेगी। इसके अलावा यहां यानी कि साउथ ईस्ट एशिया में आपको चार डॉल्फिन देखने को मिलती है, जिसमें से इरावदी डॉल्फिन है, जिसके बारे में मैंने आपको पूरी कहानी समझाई कि इरावदी डॉल्फिन जो है वो इरावदी नदी के डेल्टा में मिलती है। बिल्कुल परफेक्टली ताजे पानी की तो नहीं है, परंतु नदी में निवास करने वाली डॉल्फिन आवश्यक रूप से है। इसके अलावा याद रखें ये चिल्का झील में इसका जो है एक अधिवास होता है। इसके अलावा चिल्का झील में छह अन्य प्रकार की और भी डॉल्फिन्स मिलती हैं, इनके नामों को हमने देखा। इसके साथ ही हमने एक यंगत सिक्यांग डॉल्फिन के बारे में भी देखा, जिसका परफेक्ट नाम है यंगत सिक्यांग फिनलेस डॉल्फिन। और याद रखिए कि यंगत सिक्यांग नदी जो है वो विश्व की तीसरी सबसे लंबी, यूरेशिया की सबसे लंबी तथा एक ही देश में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी का क्षेत्र है। क्लियर। इसके अलावा हमने देखा गंगा और इरावती के बारे में, जैसा कि हमने अभी इस स्लाइड में देखा। याद रखें कि ganga dolphin का पहले अधिवास जो है इस पूरे क्षेत्र में था, आज के समय आपको देखने को सिर्फ एक बेल्ट में मिलेगा, जहां आप पाएंगे, जस्ट अ सेकेंड, जहां आप पाएंगे कि नेशनल वाटरवे का निर्माण करा गया है, उसी स्थान पर जो है इसका भी अधिवास है।
तो यहां तक के सारे पॉइंट्स क्लियर हो चुके हैं। अब मैं एक लास्ट डायमेंशन आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। याद रखिएगा, अगर कभी आपसे सिविल सेवा परीक्षा यह प्रश्न करती है कि ganga dolphin के खत्म होने के चार प्रमुख रीजनों या चार प्रमुख कारणों के बारे में समझाइए, तो इसमें सबसे पहला पॉइंट याद रखिएगा, नदियों में निर्माण करा जा रहा है बांधों का। और क्यों निर्माण करा जा रहा है, तो बेसिकली ऊर्जा अर्थात बिजली के निर्माण के लिए, और बहुउद्देशीय परियोजनाएं जैसा कि सिंचाई आदि के लिए। क्लियर है? तो एक जो है वो बांधों के निर्माण से, दूसरा नदियों के प्रदूषण के कारण। अब यहां नदी प्रदूषण से आशय परफेक्टली किस तरफ है, तो याद रखिएगा जो सीवेज छोड़ा जाता है उसकी तरफ है। तो पहली चीज तो हो गई, और खासकर उद्योगों से जो वेस्ट आता है वो भी। तो ये दो चीजें, सीवेज और औद्योगिक अवशिष्ट पदार्थ। क्लियर? तो एक हो गया बांधों के निर्माण से, दूसरा हो गया अवशिष्टों के उत्सर्जन से, और तीसरा याद रखिएगा कि एक कारण जो है वो नेशनल वाटरवे का कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज भी है ganga dolphin के स्पेसिफिक केस में। और ये भी याद रखें कि ganga dolphin जो है वो ओमनीवोरस होती हैं। ओमनीवोरस का मतलब है सर्वाहारी होती हैं। और याद रखिए, मैंने अपने स्टार्टिंग वाले वीडियोस में समझाया था कि जो गिद्ध होते हैं, जिस प्रकार से इनकी जनसंख्या कम होने से लगातार जो है भारत में सुसाइड के केसेस बढ़ रहे हैं, मस्तिष्क ज्वर के केसेस बढ़ रहे हैं, इंसेफेलाइटिस के केसेस बढ़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये की स्टोन प्रजाति थी। तो याद रखिएगा कि जो डॉल्फिन्स होती हैं ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर ये नदियों से गायब होती हैं तो याद रखिए नदियों के अंदर ये एक प्रीडिएटर अर्थात एक शिकारी भी हैं जो यहां उपस्थित मछलियों का शिकार करती हैं। अब यहां पर यह हो जाएगा कि जब ये गायब होंगी तो मानवीय गतिविधियों से तो हम मछलियों को पकड़ ही लेते हैं, परंतु मानव कभी भी मृत मछलियों को नहीं पकड़ते। अब यहां पर एक डायमेंशन और निकल के आता है कि क्या आने वाले समय में ये किसी पर्यावरणीय आपदा को इंडिकेट करता है। इसके बारे में मैं किसी और वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूंगा, बट यहां तक की इंफॉर्मेशन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे कोई पर्यावरणीय आपदा या फिर इसके लिए UPSC के रिगार्डिंग और कोई डायमेंशन बन सकता है कि नहीं, इसके बारे में पहले हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या IUCN या WWF world wild life fund से कुछ इंफॉर्मेशन की आवश्यकता होगी, तभी हम इस टॉपिक को आगे देख पाएंगे। तो चलिए, आई थिंक आपको सारे डायमेंशंस क्लियर हो चुके हैं। आप इस चैनल पे जाकर इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं बच्चों। अपने कमेंट जरूर मेंशन करें। मैं मानकर चलता हूं अगर इस स्थान तक आप आए हैं, इस वीडियो को पूरा देखा है, तो इसका अर्थ है कि आपको जो है ये वीडियो बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। अपने कमेंट्स जरूर मेंशन करें, कोई एडवाइस हो या किसी टॉपिक में अगर आप डिटेल वीडियो चाहते हैं तो उसे आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.